नमस्कार दोस्तों, TV Sohail में आपका स्वागत है। आज intravenous injection आपको लगाना सिखाऊंगा जो लगता है। एक मैं वीडियो इस पर बना चुका हूँ, इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन और आइकन पर क्लिक करके पूरी वीडियो आप देख सकते हैं। लेकिन ये वीडियो आप अच्छे ध्यान से देखना, क्योंकि इस वाली वेन में खासकर बहुत अच्छे से मिल जाती है, पल्पेट करके आप लगा सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करना ना भूलें।
दोस्तों हमेशा कुछ भी पेशेंट साथ करे उसको हमेशा बताना ज़रूरी होता है। जैसे मैं टोर्निकेट अप्लाई कर रहा हूँ और ये टोर्निकेट जहाँ पे मैं cephalic Vein में इंजेक्शन लगाने जा रहा हूँ उसके चार फिंगर ऊपर टोर्निकेट अप्लाई करना होता है दोस्तों। उसके बाद में ये फिंगर से पल्पेट करना है, जिससे क्या होता है वेन और ज़्यादा विजुअल हो जाती है दोस्तों। जैसे मैंने किया है ऐसे ही आपको करना है। उसके बाद में जो अंगूठ जो होता है पेशेंट से मुट्ठी खोले बंद करवाएं। मुट्ठी खोले बंद करने से और ज़्यादा जो वेन होती और ज़्यादा विजुअल होने लगती है। जैसे मैं करवा रहा हूँ पेशेंट से, ऐसे आपको करवाना है दोस्तों। थर्ड, अल्कोहल स्वैब से बहुत ज़रूरी क्लीन करना है। फोर्थ, इंजेक्शन लगाते टाइम हमेशा ध्यान रखना है कि उसके अंदर बबल मतलब एयर नहीं होना चाहिए। फिफ्थ, 25 डिग्री पे आपको नीडल को प्रिक करना है। जैसे आप मैंने अल्कोहल स्वैब से क्लीन कर रहा हूँ। क्लीन करने से पहले हमेशा अपने हाथों को सैनिटाइज करना ना भूलें। जब भी आप पेशेंट को टच कर रहे हैं तो अपने हाथों को सैनिटाइज जरूर करना या ग्लव्स पहन रहे हैं। ये जैसे मैंने कर रहा हूँ ऐसे ही करना है, ये चार उंगली से। अब मुझे क्लीन करने, कभी कभार क्या होता है कि पेशेंट के बहुत ज़्यादा हेयर होते हैं, तो क्या करें उससे आप थोड़े से कट कर दें, रिमूव कर दें हेयर, तो और ज़्यादा विजिबल होने लगते हैं। अंगूठे से उसको पल्पेट करें, मतलब महसूस करें कि क्या आपको वेन महसूस हो रही है कि नहीं हो रही है। तो ये मुझे हल्के से बहुत ना के बराबर जो जो वेन दिख रही है, लेकिन मुझे थंब से, और ये जो ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है दोस्तों अल्कोहल से पे, ये इसी से इन्फेक्शन होता है। जो हमेशा आप ध्यान रखना कि क्लीन बहुत ज़रूरी है, मतलब हाइजीनिक का बहुत ध्यान रखना। उसके बाद में 25 डिग्री एंगल पे आपको नीडल को प्रिक करना है। मैंने प्रिक कर लिया। उसके बाद में सिरिंज को हल्के से जो प्लंजर होता है पीछे विड्रॉ करें, ब्लड आ गया। उसके बाद में आपको जो टोर्निकेट है उसको रिमूव करें और हल्के से पुश करें। अभी नहीं दिख रहा, थोड़ा सा कैमरा ना पीछे करें, हल्के से पीछे करें, पीछे करें। ये देखो, ये है, ऐसे आपको करना। तो मुझे मैंने देख लिया कि ये इंजेक्शन वेन के अंदर है। उसके बाद में पुश करें, हाफ पुश करने के बाद में फिर चेक कर लें कि इंजेक्शन इसके अंदर है कि नहीं है। ये पीछे विड्रॉ करें, वेन के अंदर ब्लड आ रहा है तो इसका मतलब सही है। और यहाँ पे अगर स्वेलिंग आती है तो यहाँ पे भी आपको मतलब कि वेन के अंदर नहीं है इंजेक्शन। जिस वेन में मैं इंजेक्शन लगा रहा हूँ इसका नाम है cephalic Vein. इंजेक्शन लग चुका है दोस्तों।
इंजेक्शन लगाने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर लें। और दोस्तों आज के लिए बस इतने, अगली।